Everyone, welcome to Skill IQ. Skill IQ में आपका स्वागत है। तो हम कर रहे थे हमारा नॉन-फाइनाइट्स, ठीक है, नॉन-फाइनाइट्स के लिए प्रैक्टिस सेट और क्वेश्चन नंबर एक, क्वेश्चन नंबर एक जो कि इन्फिनेटिव से रिलेटेड एक्सरसाइज हम कर रहे हैं। यहाँ पे टोटल तेरह क्वेश्चंस हैं। क्वेश्चन नंबर एक हो चुका है। आप नॉन-फाइनाइट्स की स्पेशल प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। पहला वीडियो आपको मिलेगा रूल्स ओनली का, ठीक है। दूसरे वीडियो से आपका पहला एक्सरसाइज शुरू हो जाएगा और ये तीसरा वीडियो रहेगा उस प्लेलिस्ट का, ठीक है। टोटल का आप देखते रहना, वहाँ पे Lucent English Grammar Book में आपको टोटल प्लेलिस्ट में मिल जाएगा ये प्ले, ये वीडियो भी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू की बात करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू में क्या करना है, क्वेश्चन नंबर टू में भी सेम वही चीज़ करनी है जो फर्स्ट में हमने की थी। Fill in the blanks using the verbs within brackets with और विदाउट टू, मतलब या तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी या टू प्लस के वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगी। सेम यही क्वेश्चंस हैं हमारे लगातार क्वेश्चन नंबर चार तक, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार तक सेम क्वेश्चंस होंगे। तो बिना किसी देरी के आज इसको थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा ये हमारा, इसमें भी ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस होंगे यहाँ पे, ठीक है। आज हमारा जल्दी क्यों हो जाएगा, क्योंकि कल है ना जो हमारा लास्ट पार्ट था उसमें थोड़ा सा इंट्रो वाली बात हो गई थी वहाँ पे, तो इसलिए ज़रूरी है कि आज थोड़ा सा जल्दी हो जाएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। He may dash this, he may dash this, he may do this. अब यहाँ पे मे, माइट है ना, कैन, कुड, वुड, शुड है ना, ये सब क्या हैं, विल, सेल, ये सब क्या हैं, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स हैं। और मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब्स के बाद जो है क्या आता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है, यानी कि बेयर इन्फिनेटिव इसमें होगा। He does not need dash for help. अब यहाँ पे क्या चीज़ दी गई है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे क्या चीज़ दी गई है। अब सबसे पहली बात तो ये नीड वर्ब की फॉर्म के रूप में, मेन वर्ब के रूप में है, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ देखनी होगी हमें, डू या फिर डज भी यहाँ पे दे रखे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो है क्या आने वाला है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, टू प्लस के वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो है यहाँ पे हम करने वाले हैं। तो यहाँ पे जब भी आपको नीड या फिर डेयर मेन वर्ब के रूप में देखने को मिले तो आपको टू प्लस के वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो है उनके साथ यूज करनी है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, he does not need to ask for help. हम्म, ये इसका ऑब्जेक्ट के रूप में भी काम कर रहा, आप ये चीज़ भी बोल सकते हो। देखो ये चीज़ आपने जिसका मैं सीधा ही फिल करके चला जाऊँ ना, टू प्लस के वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ठीक है, उसको तो आप ये सोच लेना या तो वो आपका सेंटेंस का सब्जेक्ट मिलेगा, या वो वर्ब को डिफाइन कर रहा होगा, या वो उस सेंटेंस का एडजेक्टिव मिलेगा, या फिर वो उसका ऑब्जेक्ट मिलेगा, ठीक है, या फिर वो एडवर्ब मिलेगा, या वर्ब को डिफाइन कर रहा होगा एडवर्ब, ठीक है, वो मिलेगा। तो इस तरीके की चीज़ें मिलेंगी। ये सारे के सारे काम कौन करता है हमारा, टू प्लस के वर्ब के फर्स्ट फॉर्म करता है। और अगर इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं होगी तो जाहिर सी बात है अगर इन्फिनेटिव आपने भरना है तो बेयर इन्फिनेटिव भर के एक साइड हो जाओ, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म डाल के एक साइड हो जाओ, कोई दिक्कत नहीं आएगी। उसके बाद सेकंड थर्ड क्वेश्चन है, he is slow dash his work. He is slow, यहाँ पे आप कह दोगे to do, to do his work, ठीक है। तो यहाँ पे ये स्लो जो है ये एडजेक्टिव है, एडजेक्टिव है, उसके बाद जो है ये हमारा एडजेक्टिव जो है, है ये, तो ये इसका काम कर रहा है, इसका साथ जो है इसको और भी ज़्यादा डिफाइन करने की कोशिश कर रहा है। तो एडजेक्टिव को डिफाइन करने की कोशिश जो है हमारा कौन करता है, टू प्लस के वर्ब की फर्स्ट फॉर्म करता है। They come dash their grandfather, अब यहाँ पे आया वर्ब बरी, हम्म, तो यहाँ पे टू बरी हो जाएगा, ठीक है, to bury, they come to bury their grandfather. Next है ही शो हर डैश वीप, अब यहाँ पे क्या कहेंगे हम, he saw, he saw her weep, ठीक है। उसके बाद उसने उसको रोते हुए देखा, टू वीप नहीं होगा यहाँ पे, ठीक है, तो वीप होगा। उसके बाद लेट हिम, अब जो लेट के साथ फिर आएगा ऑब्जेक्टिव केस का कोई भी प्रोनाउन नहीं आएगा लगभग, ठीक है। फिर आएगा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आपको देखने को मिलता है, तो जो भी वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है वो आप यहाँ पे डाल दोगे, ठीक है। तो लेट हिम क्या है इसका वर्ब है, do, let him do this work, इसको ये काम जो है करने दो। उसके बाद I was made dash, I was made to laugh, आप यहाँ पे कहोगे, ठीक है ना, क्या कहोगे, I was made to laugh. अब ये वर्ब को जो है क्या कर रहा है, डिफाइन कर रहा है एक तरीके से, ओके। उसके बाद हमारा एट्थ क्वेश्चन आ जाएगा, ये कहता है कि you had better dash permission ask. अब इसमें पता चल गया आस्क क्यों लगाया, थोड़ा सा रिवाइज करवा दूं रूल, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे रूल्स हैं जिनको मैं, मैंने आपको कल बताया ही था, बार बार वही चीज़ें रिपीट करना अच्छी बात नहीं है, इससे अच्छा तो मैं रूल को रिपीट कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, एक तो हमारा हैड है और एक हमारा वुड है, इनके बाद अगर आपको रेदर, सूनर, ठीक है, एक कौन था, बेटर, ठीक है, अगर ये दिख जाएं तो आप इनके बाद क्या लिखोगे, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखोगे। ठीक है, ये याद रखना, वर्ब की क्या लिखोगे, फर्स्ट फॉर्म लिखोगे। इसके लिए मैंने एक शॉर्ट वीडियो भी डाला था, है ना, तो थोड़ा सा क्लियर नहीं आया था वो, आगे से ध्यान रखा करेंगे शॉर्ट वीडियोस में भी। ही वुड रैदर डाई, देखो है ना, वुड रैदर के बाद डाई लिख रखा है ना, तो ये भी चीज़ है। बट इनके साथ अगर देन आ जाए तो भी आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही लिखनी है, देन सफ़र ही आएगा यहाँ पे, यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आएगा, उसके बाद हमारा सो हो जाएगा। You do nothing but play, अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे भी एक रूल है, ठीक है ना, यहाँ पे भी एक रूल है। यहाँ पे सबसे पहली बात तो यहाँ पे आएगा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, यानी कि डू का डू ही आएगा। अब देखो यहाँ पे समझने की क्या चीज़ है, यहाँ पे समझने की सिर्फ एक ही चीज़, जब भी बट, बट के साथ और भी कुछ वर्ड्स हैं, एंड और एक्सेप्ट, हाँ जी, E X C E P T, except, उसके बाद है देन, देन का तो अभी आपने ऊपर देख भी लिया था, एज और लाइक, ठीक है, ये सब जब भी आएंगे सेंटेंस में और इनके बाद आपको भरना पड़ेगा इन्फिनेटिव, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भरना, ठीक है, क्या भरना, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म भरना। आप इसमें ये चीज़ जो है लागू <clears throat> क्या कर सकते हो, कर सकते हो ये चीज़ लागू, ठीक है, ये चीज़ भी देख लेना। फिर दूसरा यहाँ पे एक और रूल था, जब भी, अ, नथिंग, क्या क्या थे वो, नथिंग, एवरीथिंग, अ, एनीथिंग, उनसे पहले अगर डू या डज आ जाता है और उनके बाद में बट या फिर एक्सेप्ट आता है, एक्सेप्ट, बट या फिर एक्सेप्ट में से एक आता है, तो भी आप वर्ब की फर्स्ट फॉर्म करोगे। तो दोनों रूल्स में से कोई भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, दोनों एप्लीकेबल हैं। नेक्स्ट है he helped her, uh, he helped her to lift the load, to lift the load कह सकते हो आप इसको, ठीक है, टू लिफ्ट कह सकते हो। उसके बाद क्या है, you do nothing but laugh, laugh at others, but यहाँ पे भी वही चीज़ है, डू या डज या डिड में से एक आ गया, नथिंग, एनीथिंग और एवरीथिंग में से एक आ गया, बट आ गया एक्सेप्ट या बट में से, ठीक है, तो आप यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लिखोगे तो यहाँ पे लाफ ही आ जाएगा। Our publisher wants nothing but, यहाँ पे भी नथिंग, यहाँ पे बट आ गया, यहाँ पे डू या डज नहीं है बट यहाँ पे बट आ गया, ठीक है, वो अभी हमने दो मिनट पहले ही बात की थी, दो मिनट तो हुए भी नहीं होंगे, है ना। तो यहाँ पे हमने बात की थी कि एंड, एक्सेप्ट और बट, देन, एज, लाइक, इनके बाद जब भी हम इन्फिनेटिव लिखेंगे तो हम क्या लिखेंगे, बेयर इन्फिनेटिव लिखेंगे, ठीक है, टू इन्फिनेटिव बिल्कुल भी नहीं लिखेंगे। उसके बाद he likes dash hair, And here and read the newspaper, he likes to sit, ठीक है, ही लाइक्स टू सिट, ये वर्ब के ऑब्जेक्ट के रूप में यहाँ पे काम कर रहा है। उसके बाद लेट अस जो भी वर्ब है डांस टुगेदर, ठीक है। उसके बाद he wants us dash for him, wait, wait का वेट ही आना चाहिए मेरे हिसाब से तो, ठीक है। Wait, he wants, he wants us dash for him, यहाँ पे हमारा, अ, क्या आना चाहिए, टू वेट, बिल्कुल टू वेट आएगा भाई, ये थोड़ा सा मुझे सोचना पड़ेगा यहाँ पे। He wants us to wait, हाँ ठीक बात है, ठीक बात है। अ, यहाँ पे ही वांट्स, ये वांट्स के लिए जो है क्या कर रहा है, ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है, ठीक है। और या फिर आप ये कह लो, अ, हाँ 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 गलत हो जाएगा वो तो, मैं यहाँ पे प्रेपोजिशन सोच, सोच रहा था कि प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट के रूप में काम कर रहा है, नहीं, ये वर्ब के, वर्ब को डिफाइन कर रहा है एक तरीके से, अ, एडवर्ब के रूप में काम कर रहा है वर्ब के। You promised to help her, है ना, यही कहोगे ना, he promise to help her, ये कह सकते हो आप लोग, है ना। उसके बाद आप कहोगे she appears dash, uh, dash a good women, तो टू बी, जब भी हम किसी के बनने की बात करते हैं तो टू बी की हम जो है यहाँ पे बात करते हैं। उसके बाद हमारा क्या है, she is glad dash me, she is glad, उसके बाद हमारा क्या कह सकते हो आप लोग, टू मीट, वो बहुत ज़्यादा खुश हो गई मुझसे मिलकर, है ना, बहुत ज़्यादा खुश होगी। तो सेम यहीं पे कह सकते हो आप, वर्ब को और ज़्यादा डिफाइन किया उसने, है ना। उसके बाद जो है I used, uh, I used there, live यहाँ पे हमारी वर्ब है, तो आप ये कह सकते हो टू लिव, है ना, to live here, there, here नहीं। They want to go to Delhi, to go to Delhi. Have you any questions to ask, to ask, have you any questions to ask, आप जो है यहाँ पे कह सकते हो। उसके बाद हम कहेंगे it is difficult to make you understand, to understand नहीं कहोगे, अंडरस्टैंड कहोगे। इट इज डिफिकल्ट, ये डिफिकल्ट है टू मेक यू, आपको बनाना या आपको कन्विंस करना एक तरीके से, या आपको क्या करना, you understand, आपको समझाना, ये बहुत ज़्यादा मुश्किल है, ठीक है। It is about die, die नहीं, टू डाई, टू डाई। अब यहाँ पे अबाउट प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के बाद जो है आप प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में आप टू प्लस के वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को यूज़ करते हो। आज का लास्ट क्वेश्चन आप ये कह सकते हो, let him आप इसमें जो है खुद भर सकते हो यहाँ पे कि क्या आएगा। मैंने आपको बताया था कि लेट के बाद ऑब्जेक्टिव केस, उसके बाद क्या आएगा, मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ ताकि मुझे ये पता चले कि यहाँ तक आपने वीडियो को देखा है कि नहीं देखा है। नेक्स्ट वीडियो में आपको देखने को मिलेगा क्वेश्चन नंबर थ्री। तो क्वेश्चन नंबर चार तक हमारा सेम तरीके के क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट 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 वीडियोस में आपको देखने को मिलेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा आप वीडियोस को शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, ठीक है। पूरी बुक को विद एक्सरसाइज हम डालने का पूरा प्रयास करेंगे in separate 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 playlists. Okay okay, तो thanks for watching again, thank you, thank you so much.